डॉक्टर बाबा साहेब आम्बेडकर का इतिहास। भीमराव अंबेडकर ने सामाजिक रूप से पिछड़े वर्ग की निराशा को दूर किया और उन्हें समानता का अधिकार दिलवाया। अंबेडकर जी ने हमेशा जातिगत भेदभाव को खत्म करने के लिए लड़ाई लड़ी। भारतीय समाज में जातिगत भेदभाव को लेकर फैली बुराइयों को दूर करने में अहम भूमिका निभाई है। जातिगत भेदभाव ने भारतीय समाज को पूरी तरह से बिखेर दिया था और अपंग बना दिया था, जिसे देखते हुए अंबेडकर जी ने दलितों के हक की लड़ाई लड़ी और देश की सामाजिक स्थिति में काफी हद तक बदलाव किया। भीमराव अंबेडकर का प्रारंभिक जीवन। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर का जन्म भारत के मध्य प्रांत में हुआ था। 14 अप्रैल अठारह सौ इक्यानवे में मध्य प्रदेश के इंदौर के पास महू में रामजी मालजी सकपाल और भीमाबाई के घर में अंबेडकर जी पैदा हुए थे। जब अंबेडकर जी का जन्म हुआ था तब उनके पिता इंडियन आर्मी में सूबेदार थे और इनकी पोस्टिंग इंदौर में थी। तीन साल बाद अठारह सौ चौरानवे में इनके पिता रामजी मालजी सकपाल रिटायर हो गए और उनका पूरा परिवार महाराष्ट्र के सतारा में शिफ्ट हो गया। आपको बता दें कि भीमराव अंबेडकर अपनी माता पिता की चौदहवीं और आखिरी संतान थे। ये अपने परिवार में सबसे छोटे थे, इसलिए पूरे परिवार के चहेते भी थे। भीमराव अंबेडकर जी मराठी परिवार से भी ताल्लुकात रखते थे। वे महाराष्ट्र के अंबावाड़े से संबंध रखते थे, जो कि अब महाराष्ट्र के रत्नागिरी जिले में है। वे महार जाति यानी कि दलित वर्ग से संपर्क रखते थे, जिसकी वजह से उनके साथ सामाजिक और आर्थिक रूप से गहरा भेदभाव किया जाता था। यही नहीं, दलित होने की वजह से उन्हें अपने उच्च शिक्षा पाने के लिए भी काफी संघर्ष करना पड़ा था। हालांकि सभी कठिनाइयों को पार करते हुए उन्होंने उच्च शिक्षा हासिल की और दुनिया के सामने खुद को साबित कर दिखाया। बाबा साहेब आम्बेडकर जी के परिवार का परिचय। यहाँ आप जान पाएंगे बाबा साहेब जी के परिवार के बारे में संपूर्ण मूलभूत जानकारी, जिसमें हाल में मौजूद उनके परिवार से जुड़े लोगों की जानकारी शामिल है, जैसा कि मालजी सकपाल, रामजी सकपाल जी के पिता तथा बाबा साहेब आम्बेडकर जी के दादाजी रामजी सकपाल, बाबा साहेब जी के पिता भीमाबाई रामजी सकपाल, बाबा साहेब जी की माता। अब आगे जानेंगे बाबा साहेब जी के विवाह के बाद जुड़े परिवार की जानकारी के बारे में। इसमें शामिल व्यक्ति है जैसे कि रमाबाई भीमराव आम्बेडकर, बाबा साहेब जी पहली पत्नी, सविता भीमराव आम्बेडकर, बाबा साहेब जी की दूसरी पत्नी, यशवंत, रमेश, गंगाधर, राजरत्न बाबा साहेब जी के पुत्र, इंदु पुत्री। बाबा साहेब की कुल पांच संतानों में से एकमात्र यशवंत ही उनके इकलौते पुत्र जीवित रहे, जिनसे आगे हुए वंश विस्तार तथा परिवार की जानकारी नीचे दी गई है। मीराताई आम्बेडकर बाबा साहेब जी की बहू तथा यशवंत की पत्नी, प्रकाश आम्बेडकर, आनंदराज आम्बेडकर, भीमराव आम्बेडकर, बाबा साहेब जी के पोते रमाताई आम्बेडकर, तेलतुम्बडे बाबा साहेब जी की पोती, अंजलिताई आम्बेडकर, मनीषा आम्बेडकर, दर्शना आम्बेडकर, यशवंत आम्बेडकर जी की बहुएँ हाल फ़िलहाल में इस परिवार में मौजूद परपोते प्रपौत्र सुजात आम्बेडकर, बाबा साहेब जी के परपोते तथा प्रकाश आम्बेडकर जी के पुत्र प्राची और रश्मि, रमाताई आम्बेडकर तेलतुम्बडे जी की बेटियाँ तथा बाबा साहेब जी की परपोतियाँ अमन और साहिल आनंदराज आम्बेडकर जी के बेटे तथा बाबा साहेब जी के परपोते कृतिका भीमराव आम्बेडकर जी की बेटी तथा बाबा साहेब आम्बेडकर जी की परपोती। कुल मिला के इस तरह से बाबा साहेब जी के परिवार से जुड़े लोगों की जानकारी आपको यहाँ हमने दी, जिसमें लगभग परिवार के सभी लोगों को यहाँ पर शामिल करने का हमारा प्रयास था, जो कि अब तक आपने जानकारी के तौर पर पढ़ा। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी की शिक्षा डॉक्टर भीमराव जी के पिता के आर्मी में होने की वजह से उन्हें सेना के बच्चों को दिए जाने वाले विशेषाधिकारों का फ़ायदा मिला, लेकिन उनके दलित होने की वजह से इस स्कूल में भी उन्हें जातिगत भेदभाव का शिकार होना पड़ा था। दरअसल उनकी कास्ट के बच्चों को क्लासरूम के अंदर तक बैठने की अनुमति नहीं थी और तो और यहाँ उनको पानी भी नहीं छूने दिया जाता था। स्कूल का चपरासी उनको ऊपर से पानी डालकर पानी देता था, वहीं अगर चपरासी छुट्टी पर है तो दलित बच्चों को उस दिन पानी भी नसीब नहीं होता था। फ़िलहाल अंबेडकर जी ने तमाम संघर्षों के बाद अच्छी शिक्षा हासिल की। भीमराव अंबेडकर ने अपनी प्राथमिक शिक्षण दापोली में सतारा में लिया। इसके बाद उन्होंने बॉम्बे में एल्फिंस्टोन हाई स्कूल में एडमिशन लिया। इस तरह वे उच्च शिक्षा हासिल करने वाले पहले दलित बन गए। 1907 में उन्होंने मैट्रिक की डिग्री हासिल की। इस मौके पर एक दीक्षांत समारोह का भी आयोजन किया गया। इस समारोह में भीमराव अंबेडकर की प्रतिभा से प्रभावित होकर उनके शिक्षक श्री कृष्णाजी अर्जुन केलुस्कर ने उन्होंने खुद से लिखी गई किताब बुद्ध चरित्र गिफ्ट के तौर पर दी। वहीं बड़ौदा नरेश सयाजी राव गायकवाड़ की फेलोशिप पाकर अंबेडकर जी ने अपनी आगे की पढ़ाई जारी रखी। अंबेडकर जी की बचपन से ही पढ़ाई में खासी रुचि थी और वे एक होनहार और कुशाग्र बुद्धि के विद्यार्थी थे, इसलिए वे अपनी हर परीक्षा में अच्छे अंक के साथ सफल होते चले गए। 1908 में डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने एल्फिंस्टोन कॉलेज में एडमिशन लेकर फिर इतिहास रच दिया। दरअसल वे पहले दलित विद्यार्थी थे जिन्होंने उच्च शिक्षा हासिल करने के लिए कॉलेज में दाखिला लिया था। उन्होंने 1912 में मुंबई विश्वविद्यालय से ग्रेजुएशन की परीक्षा पास की। संस्कृत पने पर मनाही होने से वह फारसी से उत्तीर्ण हुए। इस कॉलेज से उन्होंने अर्थशास्त्र और राजनीति विज्ञान में डिग्री के साथ ग्रेजुएशन की उपाधि प्राप्त की। फेलोशिप पाकर अमेरिका के कोलंबिया विश्वविद्यालय में लिया दाखिला। भीमराव अंबेडकर को बड़ौदा राज्य सरकार ने अपने राज्य में रक्षा मंत्री बना दिया, लेकिन यहाँ पर भी छुआछूत की बीमारी ने उनका पीछा नहीं छोड़ा और उन्हें कई बार निरादर का सामना करना पड़ा। लेकिन उन्होंने लंबे समय तक इसमें काम नहीं किया क्योंकि उन्हें उनकी प्रतिभा के लिए बड़ौदा राज्य छात्रवृत्ति से सम्मानित किया गया था, जिससे उन्हें न्यूयॉर्क शहर में कोलंबिया विश्वविद्यालय में पोस्ट ग्रेजुएशन की डिग्री हासिल करने का मौका मिला। अपनी पढ़ाई आगे जारी रखने के लिए वे 1913 में अमेरिका चले गए। साल 1932 में दलितों के अधिकारों के क्रसेडर के रूप में डॉक्टर भीमराव अंबेडकर B R Ambedkar की लोकप्रियता बढ़ती चली गई और उन्होंने लंदन के गोलमेज सम्मेलन में हिस्सा लेने का निमंत्रण भी मिला। हालाँकि इस सम्मेलन में दलितों के मसीहा अंबेडकर जी ने महात्मा गांधी के विचारधारा का विरोध भी किया, जिन्होंने एक अलग मतदाता के खिलाफ आवाज़ उठाई थी जिसकी उन्होंने दलितों के चुनावों में हिस्सा बनने की मांग की थी। किन बाद में वे गांधी जी के विचारों को समझ गए, जिसे पूना संधि, पूना पैक्ट भी कहा जाता है, जिसके मुताबिक एक विशेष मतदाता की बजाय क्षेत्रीय विधायी विधानसभाओं और राज्यों की केंद्रीय परिषद में दलित वर्ग को आरक्षण दिया गया था। आपको बता दें कि पूना संधि पर डॉक्टर भीमराव अंबेडकर और ब्राह्मण समाज के प्रतिनिधि पंडित मदन मोहन मालवीय के बीच सामान्य मतदाताओं के अंदर अस्थायी विधानसभाओं के दलित वर्गों के लिए सीटों के आरक्षण के लिए पूना संधि पर भी हस्ताक्षर किए गए थे। कबीर से हुई। इसके बाद दोनों ने शादी करने का फैसला लिया और 1948 को दोनों शादी के बंधन में बंध गए। शादी के बाद डॉक्टर शारदा ने अपना नाम बदलकर सविता अंबेडकर, सवीटर अंबेडकर रख लिया। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने अपनाया बौद्ध धर्म। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर accepted Buddhism. साल 1950 में भीमराव अंबेडकर बी आर अंबेडकर एक बौद्धिक सम्मेलन में शामिल होने के लिए श्रीलंका चले गए, जहाँ जाकर वे बौद्ध धर्म के विचारों से इतने प्रभावित हुए कि उन्होंने बौद्ध धर्म को अपनाने का फैसला लिया और उन्होंने खुद को बौद्ध धर्म में रूपांतरण कर लिया। इसके बाद वे भारत वापस आ गए। भारत लौटने पर उन्होंने बौद्ध धर्म के बारे में कई किताबें भी लिखी। वे हिंदू धर्म के रीति रिवाज के घोर विरोधी थे और उन्होंने जाति विभाजन की कठोर निंदा भी की है। साल 1955 में डॉक्टर भीमराव अंबेडकर B R Ambedkar ji ने भारतीय बौद्ध महासभा का गठन किया और उनकी किताब बुद्धया कार्ल मार्क्स उनके धर्म उनके मरने के बाद प्रकाशित हुई। आपको बता दें कि 14 अक्टूबर 1956 में डॉक्टर भीमराव अंबेडकर B R Ambedkar ji ने एक आम सभा का भी आयोजन किया, जिसमें उन्होंने अपने करीब पाँच लाख अनुयायियों को बौद्ध धर्म में रूपांतरण किया। इसके बाद डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी काठमांडू में आयोजित चौथी वर्ल्ड बुद्धिस्ट कॉन्फ्रेंस में शामिल हुए। 2 दिसंबर 1956 में उन्होंने अपनी आखिरी पांडुलिपि बुद्धया कार्ल मार्क्स को पूरा किया।
डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी की मृत्यु। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी साल उन्नीस सौ चौवन और 1955 में अपनी बिगड़ती सेहत से काफी परेशान थे। उन्हें डायबिटीज, आंखों में धुंधलापन और अन्य कई तरह की बीमारियों ने घेर लिया था, जिसकी वजह से लगातार उनकी सेहत बिगड़ रही थी। लंबी बीमारी के बाद उन्होंने 6 दिसंबर 1956 को अपने घर दिल्ली में अंतिम सांस ली। उन्होंने खुद को बौद्ध धर्म में बदल लिया था, इसलिए उनका अंतिम संस्कार बौद्ध धर्म की रीति रिवाज के अनुसार ही किया गया। उनके अंतिम संस्कार में सैकड़ों की तादाद में लोगों ने हिस्सा लिया और उनको अंतिम विदाई दी। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की जयंती। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर दलितों के उत्थान करने लिए और समाज में दिए गए उनके योगदान का जश्न मनाने के लिए और उनके सम्मान के लिए उनके स्मारक का निर्माण किया गया था। इसके साथ ही उनके जन्मदिन 14 अप्रैल को अंबेडकर की जयंती की नाम से मनाया जाने लगा। छिने हुए अधिकार भीख से नहीं मिलते, अधिकार वसूल करना होता है। शिक्षा वो शेरनी है जो इसका दूध पिएगा वो दहाड़ेगा। न्याय हमेशा समानता के विचार को पैदा करता है। एक इतिहासकार सटीक, ईमानदार और और निष्पक्ष होना चाहिए।